Hello everyone, so I welcome you again on our YouTube channel named UPSC Stinger. और आज के इस सेशन में बहुत इंटरेस्टिंग बातें होने वाली है यूपीएससी की 2022 की जो करंट की वैकेंसीज चल रही हैं मार्केट के अंदर, जितनी ज़्यादा गर्मी लगी हुई है करोल बाग के अंदर, राजेंद्र नगर के अंदर और, और जितने सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं उन सभी में। तो यूपीएससी की इन्हीं सर्विसेज के बारे में हम बात करेंगे कि इनका ब्रेकअप क्या हुआ। ब्रेकअप वो नहीं है जो आप लोग सोच रहे हैं, बल्कि ब्रेकअप ये है कि आईएएस के अंदर कितनी वैकेंसीज हैं, आईपीएस के अंदर कितनी वैकेंसीज हैं, आईआरएस और बाकी जितनी सर्विसेज हैं उन सभी सर्विसेज के अंदर कितनी कितनी वैकेंसीज यूपीएससी ने दी हैं। और इसका बेनिफिट क्या होगा कि आप उस सर्विस को चूज करें जिसके अंदर आपको अपना कैडर मिलने की ज़्यादा चांसेस हैं। Then the second one is आप अपनी प्रेफरेंस को एलोकेट कर पाएंगे कि हमारी प्रेफरेंस क्या है। So that would be helpful in that. The next thing, आज इस सेशन के बारे में हम एक और सर्विस के बारे में बात करेंगे, Indian railway management service. Recently government of India ने एक सर्कुलर जारी किया है, उस सर्कुलर को ध्यान से पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे और देखेंगे। नेक्स्ट वन जो हम डिस्कस करेंगे वो होगा यूपीएससी 2023 के बारे में, वैकेंसीज के बारे में। अभी इसके बारे में अनुमान लगाना गलत होगा, बट फिर भी we can give a bigger hint, हम दे, दे सकते हैं और देख सकते हैं, एनालाइज करेंगे। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। ये हमने पहले ही डिस्कस कर लिया सर्विस वाइज वैकेंसीज, एक नई सर्विस और 2023 की वैकेंसीज क्या होने वाली हैं यूपीएससी की, उसके बारे में। अभी बात करेंगे हम 2022 की सर्विस वैकेंसीज की, जो सर्विस वाइज ब्रेकअप है, वैकेंसीज वाइज ब्रेकअप है उनका। IAS the most handsome fantastic post, नौकरियों में नौकरी तो भाई सिर्फ आईएएस की होती है, बाकी तो सब ऐसे ही होते हैं, है ना। तो टोटल 180 और इसके अंदर अनरिजर्व्ड की हैं 73, ईडब्ल्यूएस की मिलती हैं 18, ओबीसी को 49 और एसटी को 13 और एससी को 27। Then IFS Indian foreign service, Bharat के राजदूत, एम्बेसडर लगेंगे आप लोग वहां पे जाके, 38, मतलब आपकी बहुत ही अच्छी कॉमरेडरी रहने वाली है। Then the IPS Indian police service, बहुत सारे फिल्मों को देख के कई लोगों को जोश चढ़ता है, 200 बहुत ही बड़ा बैच साइज है। Then 83 in the unreserved categories, EWS के अंदर 20, ओबीसी के अंदर 53, ST 13, SC 31। IPNTAFS Indian post and telecommunication account and finance services, बहुत ही अच्छी पोस्ट है। अक्सर इसकी कट ऑफ जो है डानिक्स डानिप से या ग्रुप बी सर्विसेज से भी कम जाती है, बट फिर भी इसके बारे में एक सर्विस प्रोफाइल है, यू कैन एनालाइज इट, ठीक है, हमारे ही यूट्यूब चैनल के ऊपर है, सो यू कैन वॉच इट। फिर Indian audit and account services, Indian audit and account services जो है वो प्रमोशन के मामले में बहुत तेज सर्विस है, आईएएस से भी तेज चलते हैं ये प्रमोशन के अंदर, और अच्छी रेपुटेशन है, 28 इनकी वैकेंसीज है, अच्छा ग्रुप है, बढ़िया बैच है, सो पीसफुल लाइफ रहेगी। Then IRS custom and indirect taxes और आईआरएस इनकम टैक्स। एक समय ऐसा था कि IRS custom and indirect taxes के अंदर जो है जंबो बैच लिया गया था, जिसकी वजह से प्रमोशन बहुत स्लो हो गया। अब यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आईआरएस आईटी मतलब 129 वैकेंसी जंबो बैच है ना, मतलब एक अच्छा हैवी बैच लेने की इनकी इच्छा है ताकि दोनों का प्रमोशन ही स्टैगनेंट कर सके, है ना। बाकी चलता तो ऐसा ही है, मतलब कि ग्रेड ए सर्विसेज का अप टू ए लेवल तक टाइम बाउंड प्रमोशन होता है। तो IRS custom and excise indirect taxes के अंदर है 44, ये पहले आईआरएस कस्टम एंड एक्साइज हुआ करता, अब इसको इनडायरेक्ट टैक्स कर दिया गया जीएसटी आने के बाद। जीएसटी कमिश्नर्स भी इनको बोलते हैं। देन ये आईआरएस आईटी के अंदर 129 है। इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विसेज, कई लोग जो सीडीएस वगैरह में फेल हो जाते हैं, कॉन्फ्रेंस आउट हो जाते हैं, तो उनके लिए इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विस बहुत ही हैंडसम पोस्ट है, 24 vacancies, still they can be attach with their जो उनका फॉन्डनेस होती है एक डिफेंस सर्विसेज के प्रति, उसके अंदर वो सर्व कर पाएंगे। Then Indian postal service बहुत ही फैंटास्टिक सर्विस है, इसके बारे में मैंने आपको अपनी वीडियो में एक बताया हुआ है और वो बहुत ही बढ़िया सर्विस है। ये बहुत ही ज़्यादा अंडर एस्टिमेट की जाती है, it should be at the somewhat मतलब मिडिल रैंक या फिर उससे ऊपर आनी चाहिए ये। इसके अंदर 9 वैकेंसीज हैं, लेकिन ये डिफेंस वाले हैं उनके लिए बहुत बढ़िया है, तो वो please do they do check it कि आईडीएएस और आईपीओएस में से उन्हें क्या चूज करना है। तो I am sure कि दोनों वीडियोस देखने के बाद, सॉरी इंडियन पोस्टल सर्विस की वीडियो देखने के बाद उनको जो हल्का सा ऐसा लगेगा कि हाँ हम थोड़े से डायलेमा के अंदर फंसे हुए हैं। Then Indian civil account services बहुत ही अच्छी पोस्ट है, 10 सर्विसेज हैं। IRPFS Indian railway protection force service, इसके अंदर कितनी है अभी तक वैकेंसीज मिली हैं 14, लेकिन अभी इनकी जो कैटेगरी वाइज ब्रेकअप है वो नहीं दिया गया है, बाद में देंगे तो यूपीएससी उस हिसाब से चेंज कर देगी। Then Indian defence estate service बहुत ही अच्छी पोस्ट है। अगर आईडीएस और आईडीईएस में से चूज करना हो तो I would prefer कि आईडीईएस चूज हो, बट कई लोग आईडीएस भी चूज करते हैं if they have account के प्रति अगर उनका इतना ज़्यादा प्रेम है तो। Then इसकी टोटल 8 सर्विसेज है, बहुत अच्छी सर्विस है। इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस ये भी अच्छी सर्विस है, 14 सर्विस है, नोबडी is the boss और यही अपने खुद के बॉस होते हैं। इंडियन ट्रेड सर्विस, इनके बारे में भी बहुत ही अच्छा नाम बताया हुआ मैंने अपनी वीडियो के अंदर। डायरेक्टली असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल से इनकी रिक्रूटमेंट होती है, डायरेक्टली आप असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल कहलाओगे, एडीजी, मतलब एडीजी नाम सुनने के लिए कान तरस जाते हैं लोगों के, बट आप डायरेक्टली यहाँ यहीं से चलोगे, यंग ऑफिसर, राइट। तो इसके बारे में भी एक वीडियो बनाई हुई है मैंने, आप देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। Then इसके अंदर 6 वैकेंसीज हैं। इंडियन कॉर्पोरेट लॉ सर्विस बहुत ही अच्छी सर्विस है, आजकल कॉर्पोरेट कंपनीज बढ़ रही हैं तो उसकी वजह से इनका प्रभुत्व भी बढ़ेगा, 12 ये सनराइजिंग आपकी वो बोल सकते हैं इनको services. Then armed forces headquarter civil services, इसके अंदर 52 इन्हीं ने बचाई हुई है, वरना तो बच्चे सिविल सर्विसेज में 10 टाइम्स पास होते हैं, अगर इसको हटा दे तो गए बहुत सारे बच्चे, है ना। Then the डानिक्स, डानिक्स के अंदर ये ग्रुप बी सर्विसेज हैं, इनके अंदर 30 और डानिप्स बहुत बढ़िया पोस्ट डायरेक्टली एसीपी 39, और इस बार पॉन्डिक्स ने थोड़ी सी इज्जत रखी है और यहाँ पे दिया है 6 वैकेंसीज, वरना अदरवाइज जनरल वाले तो ले ही नहीं पाते थे बेचारे, ठीक, एक ही दो वैकेंसीज ने निकालते थे और वो भी अलग अलग कैटेगरीज की घुमा घुमा के, कई बार सिर्फ एक ही जनरल की, कई बार कुछ और, लेकिन इस बार एटलीस्ट कम से कम 3 जो ब्लैंक्स हैं वो तो 3 तो ब्लैंक नहीं छोड़े हुए हैं, सिर्फ 2 ही ब्लैंक है, अदरवाइज तो एक ही फिल होता था बॉक्स, अदरवाइज सारे ब्लैंक ही होते थे। So this is all about our जितनी भी हमारी 2022 की सर्विस वैकेंसीज हैं, और अगर किसी को फर्दर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए then हमारा जो है टेलीग्राम के ऊपर चैनल है, आप उसके थ्रू भी कांटेक्ट कर सकते हैं। Otherwise this is a very good platform and you can watch our rest of the videos जो कि आपकी अदर सर्विसेज प्रोफाइल को थोड़ा सा अच्छे से जानने में आपकी हेल्प करेंगी।
देन एक नई सर्विस का सेटअप किया गया है, इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस। क्यों सेटअप किया गया है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, to the manager government of Indian press ring road Mayapuri, और ये फलाना फलाना। सब्जेक्ट क्या है, notification regarding creation of new group A central services with Indian railway management service. देखो इंडियन रेलवे के ना पहले बहुत सारी वैकेंसीज मतलब सी सी एस सी के थ्रू आती थी, जैसे Indian railway personnel service, Indian railway account service, I R T S, मतलब बहुत सारी सर्विसेज होती थी। और फिर इनके अंदर ना आपस में लड़ाई रहती थी, फिर ऊपर से इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस वाले रेलवे के अंदर आते थे, फिर उनके आपस में लड़ाई रहती थी, तो एक हस टसल भरा माहौल रहता था इंडियन रेलवे में। तो फिर बाद में इंडियन रेलवे ने सोचा कि भाई ऐसा लड़ाई करवाने के बजाय हम एक सेंट्रलाइज सर्विस बोल देंगे कि उनके बीच में आपस में लड़ाई नहीं होगी, कॉमरेडरी एस्टैब्लिश होगी, नेम, ठीक है, इनका नेम इकट्ठा कर देंगे, इनकी जो है प्रमोशन का एस्पेक्ट वगैरह सब कुछ सेम कर देंगे। ऐसा नहीं है कि अकाउंट वालों का ज़्यादा तेज़ प्रमोशन हो रहा है, ट्रैफिक वाले फंस के खड़े हुए हैं, ठीक है, या पर्सनल वाले बस बिल्कुल गालियाँ ही गालियाँ सुन रहे हैं ट्रेड यूनियंस की या दूसरी यूनियंस की, तो ऐसा नहीं होगा। कुछ ना कुछ मतलब सब कुछ जो है ना उनको लोगों को मिलेगा जो इस सर्विस के अंदर आएंगे। सो बहुत ही फैंसीफुल सर्विस होने वाली है रिसेंटली जो नोटिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग तो, तो इसमें IRMS करके इनका नाम चेंज कर दिया गया है इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस। और पिछले तीन साल से इसके बारे में कोई वैकेंसीज नहीं थी क्योंकि विड्रॉ कर लिया था यूपीएससी से, लेकिन अब धीरे धीरे इसके बारे में वैकेंसीज आएंगी और एकदम से बम्पर वैकेंसीज आने के चांसेस हैं। सो द अपकमिंग 2023 वैकेंसीज के बारे में अगर हम बात करें तो हायर रहने वाली है 2022 के मुकाबले। रीज़न 2024 एक इलेक्शन ईयर है, ठीक है, तो उससे पहले जो है इलेक्शन से पहले कुछ ना कुछ दिखाएंगे ना, तो यूपीएससी को हो सकता है अभी जो ट्रेंड चल रहा है मार्केट के अंदर या आप जो करें सोशल मीडिया के अंदर, तो शायद एक, एक या दो अटेम्प्ट्स जो कोविड की वजह से लोगों के वेस्ट हुए हैं वो अटेम्प्ट्स भी मिल सकते हैं और साथ में वैकेंसीज भी बम्पर आ सकती हैं, ठीक है, वैकेंसीज भी बहुत ज़्यादा हैवी आ सकती हैं। सो जो लोग 2024 के अंदर अपना फर्स्ट अटैम्प्ट देंगे तो they should be more prepareful और बहुत ही ज़्यादा एंथुसियास्टिक होना चाहिए। सॉरी 2023 के अंदर देंगे तो 2024 तो इलेक्शन ईयर है ना, तो उनके लिए बहुत ही बेहतरीन जो है अभी अपॉर्चुनिटीज़ आने वाली है। साथ ही में IRMS का इंट्रोडक्शन है, तो इंडियन रेलवे, इंडियन रेलवे ना पहले अप्रॉक्सीमेटली 150 के आसपास वैकेंसीज को कवर करती थी, 150 से 300 के बीच में। तो एकदम से जो सर्विसेज का फॉल देखा आपने कि भाई 1200 के आसपास पहले यूपीएससी वैकेंसीज निकालता था और एक समय पे आगे 761 तक वैकेंसीज आ गई थी। तो ये इस वजह से भी हुआ था कि जो रेलवे है ना उसने अपनी वैकेंसीज को विड्रॉ कर लिया था। अब क्योंकि IRMS आई है तो वापस से वैकेंसीज इंसर्ट होंगी या एक अलग से नोटिफिकेशन बनेगा, that we would, that we will see after a point of time. लेकिन तब तक के लिए हम यही मान सकते हैं कि अगर इनका इंट्रोडक्शन हुआ देन अगेन ये जो, जो ट्रेंड है वो दोबारा से चेंज हो जाएगा और शायद इस बार 1200 की लिमिट भी क्रॉस कर दे। देन पिछले तीन साल का बैकलॉग भी पड़ा हुआ है, है ना। ऐसा तो है नहीं कि जिस साल यूपीएससी ने विड्रॉ करी उससे, उससे अगले साल ही सब कुछ डाल दिया। पिछले तीन साल का बैकलॉग, अब उस बैकलॉग को क्लियर करने के लिए भी बम्पर वैकेंसीज आने के मैक्सिमम चांसेस हैं। So those who are preparing for the 2023 they should be on their feet toes, और जितना ताकत लगानी है लगा दो।
बाकी 2022 वाले भी अपनी बिल्कुल भी किसी भी तरह की इनको प्रिपरेशन को ढीला मत छोड़िए। और हो सकता है यूपीएससी है ना, यूपीएससी के अंदर जो वैकेंसीज होती हैं वे टेंटेटिव होती हैं and they are liable to change. अगर गवर्नमेंट का मूड फिर और IRMS को इसमें इंट्रोड्यूस कर दिया देन बहुत बड़ी बात होगी, और अगर नहीं तो 2024 के अंदर तो वैकेंसीज इंक्लूड ही होंगी। बट स्टिल इस बार 861 के आसपास वैकेंसीज हैं या 863 जितनी भी हों आप देख लेना, 861 है, तो उसके अकॉर्डिंग पिछले साल के मुकाबले तो बहुत ही अच्छी वैकेंसीज हैं। सो अब better opportunities to us and available to us. Then सबसे आखिर में या सबसे पहले हम बोले जो हमारे दिल के बहुत पास हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उनको थैंक यू, और जिन्होंने नहीं किया अरे कोई बात नहीं, आराम से कर लेना, खुशहाल रहो, हैप्पी रहो, पढ़ते रहो और सीखते रहो। बाकी अगर किसी को किसी भी तरह की कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम है, then they can contact me at there, और जुड़े रहिए हमारे साथ। और आज के सेशन में इतना ही था। So thank you for bearing this wonderful lecture with you guys. Have a nice day.